हलो फ्रेंट्स वेलकम वंस अगें नान कैमरा टेक आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे एक स्कैनर के बारे में जिसमें आप अपने डोकुमेंट्स को स्कैन करके फोटो ले करके और डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से आप उनको शेयर कर सकते हो पेडियेफ में जे पीज a scan to PDF with your iPhone. In a few in a few tabs व को देखी इस वे लिखा हुआ है कि create and share multippage PDF guidance in a high quality in a few taps यान कुछ ही tap करके आप इसमेंители or high quality लॉन को share कर सकते हैं Share your scans as PDF, JPG और पी एंजी फाइज नेक्स पे क्लिक करते हैं यह लिखा हुआ है sign facts and store documents यह आप sign कर सकते हो fax बेच सकते हो और documents को store भी कर सकते हो अपनी ID बना करके नेक्स पे क्लिक करते हैं और देखिए यह Unlock All Features, यह लिखाव है कि सभी फीचर्स आपको Unlock करने के लिए पैसा देना पड़ेगा और क्या है आगे Make the most of your iOS device and scanner PDF, yet simply yet powerful business tool, scanner PDF, scan documents, scan without limits, convert images into text, यानि कि आप बिना किसी limit के यहां पे scan कर सकते हैं और images को text में change कर सकते हैं, with osier and get signed and stamp, उनको sign and stamp भी कर सकते हैं और 50 GB का आपको cloud storage यहां मिल जाता है, एक साल का जो charges है वो 4,199 है और यह auto reading हो जाता है, जिसमें तीन दिन का इसमें trial, free trial period है, तो तीन दिन का free trial period के बाद आपको इसमें pay करना पड़ेगा दोस्तों, जो चलिए next पे चलते हैं, अबी यह connected नहीं था, connect हो गया है, so, three days period के लिए हम try कर लेते हैं, नहीं देखिए payment के लिए confirm करना चाहरा है, but we don't want to pay anything हो गए, so हम इसको cancel कर देते हैं, so, would you like to accept our privacy policy, okay कर दो, would you like to access the camera, yes, would you like to send your notification, don't allow, मैं नहीं किया notifications को, अब देखिए advertisements तो आएंगे, यह देखिए scan हो गया है, उसको right click करेंगे, यह हमरी scan की image है, अब हमने इसको sign करना है, इसके ओबर, तो हम sign पे click करेंगे, यहां पे, यहां plus के sign पे click करेंगे, left, और draw by hand करना है, तो hand से draw कर सकते हैं, जैसे मैं यहां पे sign कर दूँ, suppose, ओके, यह जैसे मेरे sign हैं, और यह मैंने इसको, यह कर दिया, अब यह sign हमरा आ जाएगा, हम जहां पे, इस sign को लाना चाहते हैं, वहां पे drag करके, इसको बढ़ा या चोटा कर सकते हो, side-sept पकड़के, और यहां पे, जैसे हमने sign को यहां रख दिया, और done पे click किया, done पे click करने के बाद share आता है, share आप कर सकते हो, इसको इमेल करना है, खुद को या किसी और को प्रिंट करना है, गैलरी में सेव करना है, save to files करना है, इमेल करना है किसी को, send to cloud करना है, तो यह pro version में, इसके लिए आपको charges देने पड़ेंगा, खरीदना पड़ेगा, इनका subscription भी, और अगर आपको, किसी और application में open करना है, तो, आप इसको open कर सकते हैं, तो अगर देखिए, अब next है, इसमें OCR, text recognition, please, note that the text recognition feature, okay, text recognition, जो है, जो है, जो है, जो है, इस text को रगरिकनाईज करेगा, वो feature अभी हमारा off है, इसमें, क्योंकि हमने पैसा पे नहीं किया है, और recipient information आप यहाँ डाल सकते हैं, okay, किस country से है, उस country को select करके, और आप fax कर सकते हैं, उस number पर, यहाँ पर आपको fax का number डालना होगा, यहाँ पर country का code सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ से fax भी कर सकते हैं, और share करना है, तो मैं जैसे इसको save to geldi कर देता हूँ, don't allow, cancel, यहाँ से हम, इसको save to files कर देते हैं, तो यह, जैसे हमने अभी, e-books में save कर लेते हैं, इसको, okay, इ-books में save किया, shared successfully, okay, और sign मैंने आप उकर के दिखाई दिया है, ठीक है, अगर आप इसको crop करना चाहते हैं, crop, okay, crop आप जैसे मर्जी कर सकते हैं, जैसे देखिए आप, आपको यह वाला part नहीं चाहिए, आपको सिर्फ नीचे का चाहिए, यहां, से लेके यहां तक, तो आप वो भी इसमें easily कर पाएंगे, यही crop कर दिया मैंने, और side से भी crop करना है, तो यह ऐसे लिया, और थोड़ा side से भी crop कर दिया, मेरे पास जो main information मुझे चाहिए, वो मुझे मिल गई है, अब done पे क्लिक करेंगे उपर, और yes पे क्लिक कर देंगे, तो यह information हमारे पास आ गई है, जितनी information हमें चाहिए थी इतनी आ गई है, ओके, तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, use, मैं इसको close कर रहा हूं, और delete का जो sign दिखाई दे रहा है, delete पे क्लिक करेंगे, तो आप scans delete हो जाएंगे, यानि पहले जो आपने scan किया था, वो delete हो जाएगा, manual पे क्लिक करते हैं, तो यह auto mode आ गया है, अब यह document ले रहा है, document का automatically ले करके यह, उसको scan करेगा, यह देखिए, प्लीज ट्राइए, manual mode, क्यारे document मिला नहीं, manual mode ट्राइए करो, यह हमने manual mode ट्राइए कर दी, इस तरीके से friends, और I hope आपको यह software अच्छा लगा होगा, इस software में logo भी आपको दिखा देता हूं, यह जो उपर आपको दिखाई दे रहा है, सबसे उपर, यह software का logo है, scanner लिखा होगा है, red color में, okay, so, यह scanner iPhone के लिए है, और आप इसको free में use कर सकते हैं, cross करके, three days trial period के बद किया आता है, वह मैं आपको बाद में बताद हूँ है, आप comment section में मुझे बताईए कि आप कौन सा application use करते हैं, scanning के लिए, और अगर आप नहीं use करते हैं, कौन सा आपको ज्यादा use करना बहतर रहत तो video like कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगा तो dislike कर सकते हैं, अगर अच्छा नहीं लगा तो, मैं मिलता हूँ आपको next studio में, till then take care of yourself, और हमारी आप playlist में जा करके बागे वीडियो भी देख सकते हैं, जिसमें software tutorial और mobile application tutorial भी आपको daily मिल जाते हैं, और amazon के quiz, जो contest जो होते झाहते हैं, झालके आपको नहीं खब अउन क अच्छा पर दो दूूल झाल झाल